नमस्कार, आप सभी को SBT सास बहू के तड़का में स्वागत है। तो सिंघाड़ा आटा का कतली बना है, इसका हलवा भी बनता है। तो देखिए, एक चम्मच घी में बहुत ही स्वादिष्ट सिंघाड़े आटे का कतली बना के आपको दिखाते हैं। एकादशी के व्रत में इसे खाइए, बहुत अच्छा लगता है। कढ़ाई गरम है। अब एक कटोरी सिंघाड़े का आटा ली हूँ। बस एक चम्मच, एक डेढ़ चम्मच घी में ये बन जाता है। बहुत ही स्वादिष्ट सिंघाड़ा आटे का फलाहारी कतली है। तो फर्स्ट टाइम आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कर दीजिए। तो बहुत ही स्वादिष्ट रेसिपी है और ये फलाहारी है। तो इस तरह से आप बना सकते हैं। ये दस मिनट भी नहीं लगते हैं। आटे को सिर्फ तीन चार मिनट में भून जाते हैं। एकदम लो टू मीडियम में रखना है, जलना नहीं चाहिए, चम्मच चलाते रहना है। देखिए हल्का कलर चेंज होना है और सौंधी खुशबू आना है। और जब ये भूनने के बाद इसको ठंडी होने के लिए छोड़ देना है और एकदम ठंडी में ही इसमें आपके पास दूध है तो दूध डालिए, नहीं तो इसके बराबर नाप में पानी डालना है। तो मैं ये एक गिलास के करीब दूध है उसको मैं डाल रही हूँ। दूध रूम टेम्परेचर है, पहले से गर्म हो चुका था दूध। तो ये बहुत ही स्वादिष्ट सिंघाड़े आटे का कतली है। तो बस इसको अच्छी तरीक़ा से चम्मच चलाते रहिए ताकि इसमें कोई भी प्रकार का लम्स ना बने। पाँच मिनट के अंदर में ये तैयार हो जाएंगे। तो ये पूरी विधि में दस मिनट से अधिक टाइम नहीं लगते हैं। मार्केट से इसका सिंघाड़े आटे का पैकेट मिलता है, अगर वक्त की कमी है तो, तो इसका बनाइए, बहुत अच्छा लगता है। तो इस तरह से फलाहारी रेसिपी के लिए हमारे चैनल को ज़रूर देखिए। इसमें विभिन्न प्रकार के सिंघाड़े आटे की रेसिपी है, पूड़ी, रोटी, हलवा। तो सिंघाड़े आटे का देखिए मीडियम या अगर तेज़ करते हैं तो चलाते ही रहना है। जब ये गाढ़ा होने लगे, देखिए एकदम अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है, एक भी इसमें लम्स नहीं है।
चम्मच चलाते रहना है। तो हमारे SBT सास बहू तड़का को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। देखिए गाढ़ा होना शुरू हो गया है तो अच्छी तरीके से चम्मच चलाते रहना है। अब ये पूरी तरह पक चुकी है। अब इसमें शक्कर डालना है। अपने जिस तरह से मीठा खाते हैं, मैं एक कटोरी में थोड़ी सी कम शक्कर डाली हूँ, एक कटोरी से कम है शक्कर, तो आप अपने हिसाब से डालिए। तो ये अच्छी तरीके से लम्स नहीं होना चाहिए, गाढ़ा हो चुका है। आप इसे थाली या प्लेट में घी लगाकर आप इसे कतली जमाने के लिए आप इसको डाल सकते हैं। ये देखिए मैं घी लगा के रखी थी एक प्लेट में, देखिए कितना गाढ़ा है। ये ठंडी होने के बाद कट जाएँगे। ये देखिए इस तरह से जमा के रखना है। ये दूध के कारण इसका कलर वाइट दिख रहा है, बहुत ही टेस्टी लगता है। दूध के साथ बना के देखिए, बहुत ही स्वादिष्ट कतली है। इसमें कोई भी चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं, डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं सूखे मेवे। और इस तरह से इसको कट कर लेना है। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है। तो बहुत ही स्वादिष्ट कतली है। Thank you so much.